नमस्कार। सुप्रीम कोर्ट में घूमने का मौका, अब आम लोग भी जा सकेंगे सुप्रीम कोर्ट के दर्शन करने। अभी तक सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ उसी व्यक्ति की एंट्री होती थी जो या तो वकील है या फिर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साथ रजिस्टर्ड है, लेकिन अब यहाँ आम लोग भी घूमने के लिए जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आम लोगों के साथ-साथ विदेशी टूरिस्टों के घूमने के लिए भी अपने दरवाजे खोल दिए हैं। गुरुवार को चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने इसका ऐलान किया। सुप्रीम कोर्ट की इस गाइडेड टूर योजना के तहत अब लोग हर शनिवार को देश की सर्वोच्च न्यायालय में घूमने का मजा ले सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट की इन जगहों को देख पाएंगे लोग। अब इन जगहों में शामिल हैं, अब लोग सुप्रीम कोर्ट में जज लाइब्रेरी भी जा पाएंगे, जहां उन्हें एजुकेशन संबंधी फिल्म भी दिखाई जाएगी। यह योजना शनिवार से शुरू होगी, जिसके लिए एडवांस बुकिंग भी कराई जा सकती है। यह टूर सुबह 10 बजे से दोपहर साढ़े ग्यारह बजे तक का होगा, लेकिन जिस शनिवार को अवकाश होगा उस दिन यह टूर नहीं हो सकेगा। सुप्रीम कोर्ट के ट्रिप के लिए 20-20 लोगों का ग्रुप बनाया जाएगा और उस ग्रुप में वह कोर्ट घूम पाएंगे। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा, क्या इसे घूमने के लिए कोई fees लगेगी? तो हम बता दें कि सुप्रीम कोर्ट घूमने के लिए किसी भी तरीके की कोई भी fees चुकानी नहीं होगी। यह बिल्कुल मुफ्त है। खान पान की सुविधा सुप्रीम कोर्ट परिसर में ही मुहैया कराई जाएगी। ये चीज़ें नहीं ले जा सकेंगे अंदर। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसे हम अंदर नहीं ले जा सके हैं, जिनमें कि कोर्ट परिसर में टूर के दौरान कैमरा, मोबाइल, बैग, गुटखा, सिगरेट, बीड़ी और खाने पीने की चीज़ें ले जाने पर पाबंदी हो। परिसर के अंदर फोटोग्राफी पर भी पाबंदी होगी। टूर के लिए registration कैसे करें? आपको बता दें कि इसके लिए सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट www.sci.gov.in पर जाएं और visit the court guided tour link पर क्लिक करें। इसके ऊपर दिए गए टैब registration पर क्लिक करें, जिसके बाद एक डिस्क्लेमर पेज खुलेगा। उस पर नीचे लिखे टैब एक्सेप्ट पर क्लिक करें। इसके बाद अब एक ऑनलाइन फॉर्म ओपन होगा। उसमें आप अपने नाम, पेशे, समय से लेकर photo, phone number, ID proof जैसी अन्य जानकारियाँ आपको वहाँ पे फिल करना होगा। ध्यान रहे कि यह जानकारी सही हो। फॉर्म भरने के बाद आप उसे सबमिट कर दें। इसके बाद आपके पास या तो ईमेल या फिर एक एसएमएस द्वारा कंफर्मेशन आएगा, जिसके बाद आपका registration कंफर्म हो जाएगा। अगर आप सुप्रीम कोर्ट टूर पे जा रहे हैं तो इन बातों का ज़रूर रखें ध्यान। सुप्रीम कोर्ट के टूर के लिए विजिटर्स को तय समय से आधे घंटे पहले गेट डी पर जाना होगा और पीआरओ को जानकारी देनी होगी, ताकि तय समय पर सिक्योरिटी चेक करने के बाद शुरू हो सके।
आ, किसी भी तरीके की अन्य जानकारी के लिए या तो आप pro dot S C at S C I dot N I C dot in पर ईमेल कर सकते हैं या फिर हेल्पलाइन नंबर zero one one two three three eight five three four seven पर भी कॉल कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट घूमने आने वाले लोगों के पास इलेक्ट्रिक registration slip E R S होना ज़रूरी है। साथ ही registration फॉर्म में जिस पहचान पत्र की डिटेल भरी है उसकी ओरिजिनल कॉपी भी होनी चाहिए। विदेशी टूरिस्ट भी electronic registration slip के साथ अपना ओरिजिनल पासपोर्ट साथ ला सकते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट बहुत दूर नहीं रहा। अब अगर आप आने वाले समय में कोई टूर करना चाहते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का प्लान ज़रूर बनाएं और अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें हमारे साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more videos. अगर आप यूट्यूब पे हमारा चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अब आप प्ले स्टोर से हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you.